फिल्म रिलीज होने के एक दिन बाद जब पवन सिंह की नींद खुलती है, पवन सिंह जब सोकर एक दिन बाद जगते हैं, तब उनको इस बात का होश आता है कि उनकी कोई फिल्म भी सिनेमाघरों में रिलीज हुई है, जिस फिल्म का नाम है Har Har गंगे, और उस फिल्म के प्रमोशन की जिम्मेदारी पावर स्टार की भी बनती है। उसके बाद पवन सिंह एहसान करते हुए अपने सोशल मीडिया से लाइव आते हैं और लाइव आकर कहते हैं कि मेरी एक फिल्म आई है और आप लोग इस फिल्म को देखने के लिए थिएटर जरूर जाइएगा, मेरे इस फिल्म को प्यार दीजिएगा, आशीर्वाद दीजिएगा, दुलार दीजिएगा। वैसे तो पवन सिंह को जब अपना फायदा होता है, अपना गाना लाना होता है, अपने गाने की जब बात होती है, तब पवन सिंह एक महीना पहले ही जग जाते हैं। अपने फायदे के टाइम पवन की नींद खुल जाती है। मंच पर चढ़कर पवन दहाड़ते हैं और दहाड़ते हुए कहते हैं कि आपका भाई अब जग चुका है, शेर पहले सोया हुआ था, अब शेर जग गया है, जिसको आना है वो आ जाए, हम देख लेंगे। लेकिन जब पवन की फिल्म Har Har गंगे आती है, तब पवन कहीं सो रहे होते हैं, उनकी कोई खोज खबर ही नहीं रहती है, पता ही नहीं चलता है कि पवन है कहाँ। दूसरों की फिल्म के लिए तो पवन कहीं भी खड़े होने के लिए तैयार हैं, लेकिन अपनी फिल्म की जब बारी आई तो पवन का सारा हवा, सारा स्टारडम, सारा पावर फुस हो गया। सारी बड़ी-बड़ी बातें धरी की धरी रह गई। इससे ये साबित हो गया कि पवन को सिर्फ और सिर्फ डिंग हाँकना आता है, उनसे कुछ होता जाता नहीं है। बल्कि फिल्म आने से एक दिन पहले शाम में दीपक सिंह बाकायदा लाइव आकर फिल्म का प्रमोशन करते हैं। कल डिम्पल सिंह आरा में जाकर पवन की फिल्म का प्रमोशन करती हैं। Har Har गंगे फिल्म के लिए डिम्पल सिंह स्टोरी डालती हैं। लेकिन कल तक पवन सिंह का कोई कोई खोज खबर नहीं था। पवन कहाँ थे, क्या कर रहे थे, कहाँ सोए थे, इसकी कोई जानकारी किसी को नहीं मिल रही थी। बाकी आज की इस वीडियो में हम इसी बिंदु पर बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। फिल्म रिलीज करने के बाद अपनी ही फिल्म पर एहसान कैसे करना है, या ये अगर किसी को सीखना है तो कोई पावर स्टार कहे जाने वाले पवन सिंह से सीखे। कहने को पवन सिंह पावर स्टार हैं, लेकिन उनके पावर का कभी कुछ अता पता ही नहीं चलता है। पवन को अपना पावर वहां नहीं दिखाना होता जहां उनके पावर की सच में जरूरत होती है, लेकिन अपने पावर का दुरुपयोग कैसे करना है ये अगर किसी को सीखना है तो कोई पावर स्टार कहे जाने वाले पवन सिंह से सीखे। ये पवन को खूब अच्छे से पता है। अभी कोई यूट्यूबर या कोई पत्रकार पवन सिंह की आलोचना कर दे, पवन सिंह की कमियों को बताने लगे, पवन सिंह को महसूस कराने लगे कि वो क्या क्या गलत कर रहे हैं, तब पवन सिंह अपना पावर दिखाने के लिए तुरंत लाइव आ जाएंगे। लाइव आकर पवन मारने की धमकी देने लगेंगे, एड्रेस पता करवाने लगेंगे। और तो और अगर कोई गलती से भी पवन के खिलाफ कुछ बोल दे या बोलने की हिम्मत जुटा ले तो पवन इंडस्ट्री से उसको उखाड़ फेंकने की धमकी देने लगेंगे, काम बंद करवा देंगे। लेकिन अगर बात पवन की फिल्म के प्रमोशन की हो जाए या अपनी किसी फिल्म पर दो शब्द बोलने की हो जाए, तब पवन का पावर फुस हो जाता है, तब उनकी जुबान पर ताला लग जाता है, सारा अक्ल सारी बुद्धि गायब हो जाती है।
जबकि पवन सिंह को कायदे से ये सोचना चाहिए कि अगर पवन सिंह अपनी फिल्म का प्रमोशन करते हैं और अगर उनके एहसान मात्र से, गलती से उनकी फिल्म अगर चल जाती है तो पवन सिंह के दामन से, उनके व्यक्तित्व से ये दाग हट जाएगा कि पवन सिंह की फिल्मों को सिनेमा घरों में स्पेस नहीं मिलती है, या पवन सिंह की फिल्में कुछ ही समय में सिनेमा घरों से उतार दी जाती हैं, लेकिन उनकी फिल्में चलती कहाँ है। पवन सिंह को ये बताने में बहुत मजा आ रहा है कि हमारी फिल्म Har Har gange प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का ड्रीम प्रोजेक्ट नमामि गंगे पर आधारित है, लेकिन ये सोचने में उनको एक बार भी शर्म नहीं आ रही है कि उन्होंने अपनी फिल्म की प्रमोशन के लिए क्या किया। खैर, पवन सिंह को कायदे से अगर देखा जाए तो फिल्म रिलीज होने के कुछ घंटे बाद ही लाइव आना चाहिए था। अलग-अलग सिनेमा घरों में जाकर दर्शकों के साथ बैठकर फिल्म देखनी चाहिए थी, ठीक वैसे जैसे खेसारी अपने फिल्म के लिए कर रहे हैं। इस फिल्म के मेकर्स को फिल्म के प्रमोशन के लिए अलग-अलग शहरों में इवेंट करना चाहिए था, प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहिए था, अलग-अलग मीडिया प्लेटफॉर्म पर इंटरव्यू देना चाहिए था। लेकिन ये सब तब होता जब फिल्म किसी और की होती। यहाँ फिल्म तो पावर स्टार की है और पावर स्टार को प्रमोशन की जरूरत कब से पड़ गई? पावर स्टार को तो पता है कि ये फिल्म पवन सिंह की है, उनको इस बात का घमंड भी है कि हम प्रमोशन करें चाहे ना करें, मेरे भाई सब, मेरे फैन सब मेरे नाम पर फिल्म देखने जाएंगे, तो मेरी फिल्म तो वैसे भी हिट है, हमको अलग से प्रमोशन करने की क्या जरूरत है। और अगर फिल्म फ्लॉप भी हो गई तो उसमें मेरा क्या नुकसान है, हमको तो अपने काम का पैसा मिल ही चुका है, प्रोड्यूसर समझे, फिल्म के मेकर समझे। लेकिन हम आपको बता दें कि अगर पवन सिंह इसी सोच के साथ आगे जीवन में चलते रहे तो वो दिन दूर नहीं जब पवन सिंह का ये घमंड उनको ले डूबेगा। बाकी अगर पवन सिंह को यूट्यूब चलाने आता होगा तो हम पवन सिंह से कहना चाहेंगे कि आप यूट्यूब पर जाकर एक बार अपने करीबी यूट्यूबर्स का वीडियो सर्च करके देख लीजिएगा, तब आपको समझ आ जाएगा कि कल सारे लोग, सारे यूट्यूबर आपको, आप पर किस तरह से थूक रहे थे। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।